नमस्कार, ट्विन फ्लेम, डिवाइन फेमिनाइन क्यों डिवाइन मस्कुलाइन से मूव ऑन नहीं कर पाती? क्यों? क्योंकि डिवाइन मस्कुलाइन तो मूव ऑन कर जाते हैं। क्या reason है कि आप वहीं अटके रह जाते हैं, लेकिन आपका जो पार्टनर है वो कहीं और चला जाता है, किसी और के साथ दोस्ती कर लेते हैं या फिर मैरिज कर लेते हैं। तो ट्विन फ्लेम जर्नी में इवन सेपरेशन टाइम पीरियड हो तो भी आप इसको सेपरेशन नहीं मानते हैं। थर्ड पार्टी आ जाए चाहे कुछ भी हो जाए, आपकी एनर्जी हमेशा वैसी ही रहती है लव करने की, या फिर ये कहें कि अनकंडीशनल लव की, जो अनकंडीशनल लव आप उनको देते हैं, है कि नहीं? DF के लिए क्यों डिफिकल्ट होता है डिवाइन मस्कुलाइन से मूव ऑन करना, जबकि वो तो शादी कर लेते हैं बड़ी आसानी से, दूसरी जगह कहीं और एंगेज हो जाते हैं बड़ी ही आसानी से। ऐसा क्यों होता है? क्यों? क्योंकि ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आप कहीं और ट्विन फ्लेम के अलावा कहीं और मूव नहीं कर पाते, शादी नहीं कर पाते। इसका कारण आपकी फुली अवेकनिंग हो जाना है, फुली अवेयरनेस हो जाना है। ज़बरदस्त रूप से अगर आप अवेकन हो चुके हैं तब, अगर आपका पार्टनर अवेकन नहीं है इसलिए वो दूसरी तरफ जाता है, इसलिए वो आपके अलावा अपने पार्टनर को या अपने पेरेंट्स को चुनता है या किसी और काम को चुनता है। तो यहाँ पर आपने तो ये सब कुछ सीख लिया, मेजर शिफ्ट क्या है, क्या ट्विन फ्लेम जर्नी है, क्या फाइव डी है, किस तरह से मुझे अपने ऊपर काम करना है, क्या ट्विन फ्लेम के स्ट्रगल्स हैं, वो सारी चीज़ें आपने सीख कर ही तो आगे बढ़े हैं। लेकिन डिवाइन मस्कुलाइन के कहीं ना कहीं कुछ क्रेविंग रहती है, कुछ फियर रहता है, जिस वजह से वो डर के भागते हैं। आपके डिवाइन मस्कुलाइन का अभी कर्म बंधन बाकी है, जो कि किसी और पार्टनर के साथ मिलकर विवाह करने से ही दूर होगा। इतनी इजीली वो क्यों चले जाते हैं? इसीलिए चले जाते हैं क्योंकि वो फुली अवेकन्ड नहीं है। आपके साथ इसलिए हो रहा है क्योंकि आप फुली अवेकन्ड हैं। मेन बात यह है, आप इमोशनल हैं, इसलिए आपका पूरा का पूरा फोकस कहाँ पर लगा रखा है आपने? वहाँ आपके डिवाइन मस्कुलाइन पर। लेकिन उनका फोकस, आप कहोगे उनका फोकस कहाँ है फिर? उनका फोकस भी आपके ऊपर है, इसलिए आपसे भाग रहे हैं, वो रन कर रहे हैं, और आप जितना ज़्यादा चेस करोगे वो उतना ज़्यादा रन करेंगे। तो ये वाली बात होती है, इस तरह की इनकी एनर्जी होती है। इसे बुरा नहीं माना जाएगा, बट हाँ उनके कर्म बंधन अभी हैं। जब तक उन्होंने कर्मा अपने किसी और पार्टनर से या पेरेंट से या किसी और चीज़ से नहीं सीखा, तब तक वो आप तक नहीं पहुंच पाते हैं वापस, सीरियसली वो नहीं आ पाते हैं। मेन चीज़ पता क्या है डिवाइन फेमिनाइन की, कि ओवरली इमोशन हो जाना, ओवरली इमोशनल हो जाना। तो ओवरली इमोशनल होने से हमारे दुख हमारे को ही पकड़े रहते हैं। कहते नहीं कि हमारा दुख ही हमारे लिए होता है और हम, हम इल्ज़ाम लगाते हैं किसी और के ऊपर कि इसकी वजह से हमारे ऊपर दुख आ गया। तो मेन चीज़ यह है कि ओवर इमोशंस, जहाँ पर भी ओवर आता है ना आपका, जहाँ पर भी आप कहते हो हाँ I am too much emotional, I am too much over giver, जहाँ भी टू मच या ओवर वर्ड आप अपने लिए पुट करते हैं तो वो सारी चीज़ों को आपने छोड़ना, मेन बात यह है। जी हाँ, यदि आपको भी लगता है कि हमें बहुत कुछ जानना है ट्विन फ्लेम जर्नी के बारे में, इस three D, four D, five D के बारे में या यूनिवर्स के बारे में, तो आप CONSULTATION बुक करवा सकते हैं।
तो डिवाइन मस्कुलाइन जो है उनको जब तक एहसास नहीं होगा इस इंटेंसिटी का, किसी ने पूछा है कि मैम हाँ, ऐसा हम क्या करें, क्या डिवाइन फेमिनाइन को डिवाइन मस्कुलाइन के सभी प्रकार से सोशल मीडिया वगैरह से दूर हो जाना चाहिए ताकि आपके डिवाइन मस्कुलाइन, मतलब ताकि मेरे डिवाइन मस्कुलाइन की AWAKENING हो जाए और उसको एहसास हो जाए कि मैं कितनी इंपॉर्टेंट हूँ तुम्हारे लिए और मैं आ, कितना प्यार करती हूँ तुम्हारे लिए। तो क्या ये सवाल जो पूछा है तो इसमें ही इनका जवाब है कि <laughs> इनको इस तरह से एहसास दिलाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप ऐसा सोचते हैं कि आपको उनसे उन्हें एहसास दिलाना है, उनको ट्विन फ्लेम जर्नी के बारे में बताना है, या मैं उनसे बिल्कुल ही सोशल मीडिया से दूर हो जाऊं तो बड़ा अच्छा रहेगा, तो उनको एहसास होगा। सोशल मीडिया से दूर होना है, उनके बार बार उनके स्टेटस को देखना है, तो वो आप अपने इनर पीस के लिए करेंगे, ना कि उनको एहसास दिलाने के लिए। डिवाइन मस्कुलाइन को एहसास हो ना हो, हमें उससे क्या मतलब है। आपने सिर्फ अपनी इनर जागृति का देखना है, आपके इनर सेल्फ या इनर मेंटल मस्तिष्क आपका पीसफुल है कि नहीं, मेन चीज़ ये देखनी है। आपने दूसरे को इतनी इजाज़त नहीं दे देनी कि आओ जी हर्ट कर लो मुझे, ठीक है। तो आप ही तो इजाज़त देते हैं कि आओ मुझे हर्ट कर लो, मुझे दुखी कर लो, है ना। तो मेन चीज़ यही है। तो मेन चीज़ यही है कि इमोशनली अटैच होना, या फिर ये कहें कि मैं टू मच इमोशनल हूँ, या मैं ओवरली इमोशनल हूँ अपने डिवाइन मस्कुलाइन के लिए, या मैं चेस कर रही हूँ। तो जो भी कुछ इस तरह के वर्ड्स आपको लगते हैं कि मैं अपने लिए हाँ ऐसा ही बोल रही हूँ, मैं अपने लिए ऐसा ही सोच रही हूँ, तो ये इनर वर्क करना आपको बंद नहीं करना होगा। कई लोग ये कहते हैं कि अच्छा वो तो कहीं और मूव ऑन हो गया, अब हम क्या करें इनर वर्क करके, हमने क्यों, हमें हमने क्या ठेका ले रखा। आपने ठेका अपने लिए नहीं ले रखा। आप ये बताइए, आप आपका अपनी लाइफ नहीं है, आपका अपनी बॉडी नहीं है, आपका इनर सेल्फ किसी और से ही क्या संतुष्टि मिलेगी क्या? किसी और के आ जाने से ही आपका इनर पीस बनेगा क्या? इनर पीस हमारा अपने आप से होता है। Karmic पैटर्न उनके अपने हैं, उनको उलझने दीजिए, उनको सुलझने दीजिए, उनको डील करने दीजिए अपने Karmic लोगों से। आप उनको बीच में ये नहीं बोल सकते हो कि अरे आप कहीं और शादी मत करो, आप ये वो आपके Karmic हैं वहाँ मत जाओ। आप कह के देख लीजिए, कह के देखने से भी कुछ नहीं होगा। कहने से, वीडियो भेजने से, बात करने से, उनको समझाने से कभी भी उनके अंदर शिफ्ट नहीं आएगा, नहीं आएगा। मेजर शिफ्ट तब आएगा जब उनके ऊपर खुद ही भगवान की लाठी पड़ेगी, तैड़ से। <laughs> भगवान की लाठी जब पड़ेगी तब पड़ेगी। आपने ये नहीं पूछना है कि भगवान की लाठी कब पड़ेगी, ठीक है। तो मेन चीज़ ये है, आपके अपने जो इमोशंस चल रहे हैं, बस आप अपने सही जगह पर राइट एक्शन ले पा रहे हैं कि नहीं। आपको वीडियो ये I think अच्छे से समझ आ रहा होगा। मैं ये कह रही हूँ कि आप डिवाइन मस्कुलाइन के साथ कुछ भी हो रहा हो, आपके ठीक है, आप अपनी आत्मा के उत्थान के लिए क्या कर रहे हैं, आप अपनी सोल ग्रोथ के लिए क्या कर रहे हैं, मेन चीज़ ये है। अच्छा एक बात ही और आई है, दो लोगों ने पूछा मैम सोल ग्रोथ तो होती रहेगी, हेयर ग्रोथ कैसे होती है ये बताइए। तो हेयर ग्रोथ में तो वही सारी चीज़ें हैं जो आप लगाते हैं, वही सब मैं भी लगाती हूँ। हेयर ग्रोथ तो हेरिडेटरी है, ये बात है, हेरिडिटरी जिसे कहते हैं ना, अनुवांशिक है। बस हमारे घर में सबके ही बाल बहुत लंबे थे, मम्मी के और बाकी दोनों बहनों के तो और घुटने तक लंबे बाल थे। तो बस ये चीज़ है। बाकी मेन चीज़ क्या करना है, सोल ग्रोथ पक्का करनी है, ठीक है। सोल ग्रोथ के लिए आप अपना माइंड, बॉडी, सोल, इमोशंस, इन चारों पिलर पर ध्यान दीजिए। और वो किस तरह से, योगा, मेडिटेशन, मंत्र चैंट। अच्छा नहीं होता है ये, कोई बात नहीं, अपने स्किल्स पर ध्यान दे लीजिए, अपनी बॉडी पे ध्यान लीजिए, जिम चले जाइए, एक्सरसाइज कर लीजिए, साइकिलिंग कर लीजिए, डांसिंग कर लीजिए, आप स्विमिंग कर लीजिए, बहुत सारी चीज़ें हैं करने के लिए, ठीक है। और कुछ नहीं तो सिंगिंग कर लीजिए, राइटिंग कर लीजिए, कुछ अच्छा पढ़ लीजिए, कुछ TAROT सीख लीजिए, कुछ ऑकल्ट साइंस का समथिंग कुछ सीख लीजिए। कुछ नहीं होता है तो जो आप स्टडी कर रहे हो उसी में हायर सेल्फ में चले चले जाइए। और, और कुछ नहीं तो और आप अप-, दूसरों के लिए क्या कर सकते हैं, बेस्ट बच्चों के लिए क्या कर सकते हैं, आपके अंदर क्या स्किल है उसको सर्च आउट कीजिए, रियलाइज़ कीजिए। अपने आप को रियलाइज़ नहीं किया और आप कह रहे हो कि आप उसे प्यार करते हो, आप जिसे प्यार करते हो पहले आप अपने आप को प्यार नहीं करते, इसलिए आप किसी और के पीछे जा रहे होते हैं। मेन चीज़ ये होती है, तो इस चीज़ का मेन ध्यान रखना है, ठीक है। आपके दोनों सवालों का जवाब मैंने दे दिया, बल्कि तीसरे का भी कि आपके हेयर ग्रोथ का क्या राज है। कोई राज नहीं है, जैसे हैं वैसे हैं, बचपन से लेके अब तक काटे ही नहीं थे, तीन बार काटे हैं पूरे लाइफ टाइम में, बस वो इतने शॉर्ट, बस इतना ही। थैंक यू सो मच, धन्यवाद।